आप सभी का एक बार फिर स्वागत है एस पी एन नाइन के इस खास कार्यक्रम में और मैं हूं आपके साथ फरहान। मुस्लिम समुदाय के लोग लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। शाहीन बाग में दो महीने से ऊपर बीत चुके हैं। महाराष्ट्र में, पश्चिम बंगाल में, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटक, ऐसा कोई भी राज्य नहीं है जहां पर नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रदर्शन ना हो रहे हो, NRC और npr को रोकने की मांग ना की जा रही हो, बल्कि सरकार इससे पीछे हटती हुई नजर नहीं आ रही है। फिर भी भाजपा सरकार में या मोदी सरकार में एक लचक देखी जा रही है। NRC, caa और npr को लेकर लगातार उनके बयानों में बदलाव भी देखा जा रहा है। लेकिन क्या इन प्रदर्शनों का कोई परिणाम निकला है? जो ये प्रदर्शन चल रहे हैं, क्या केवल ये प्रदर्शन मात्र है या इनका कोई परिणाम भी सामने आ रहा है? यदि हम इसके परिणामों की बात सामने रखें तो बिल्कुल इसका एक सुखद परिणाम सामने आया है कि मोदी सरकार या भारतीय जनता पार्टी सरकार, मौजूदा सत्ताधारी दल झुकता हुआ नजर आ रहा है। जिस तरह अमित शाह बयान देते हैं संसद में, वहीं उसके पलट रामलीला मैदान में बयान दिया जाता है प्रधानमंत्री narendra modi द्वारा। लेकिन हम यह क्यों कह रहे हैं कि क्या ये परिणाम असफल साबित हो रहे हैं? यह जो प्रदर्शन चल रहे हैं, इसका जो परिणाम आ रहा है वह सुखद परिणाम भी नहीं आ रहा है। भले ही भारतीय जनता पार्टी में एक झुकाव महसूस हो रहा है, लेकिन आसाम में जुबैदा और फखरुद्दीन नाम के इन लोगों की, ये भारतीय नागरिकों को जिस तरह भारतीय साबित करने में परेशानी हो रही है, ये अपने लाखों रुपए भी खराब कर चुके हैं, बर्बाद कर चुके हैं। केसों को लड़ते हुए वकील इनसे लगातार पैसे खा रहे हैं, पैसे ऐंठे जा रहे हैं, इसलिए कि वह भारतीय हैं या नहीं है। डेढ़ सौ से सौ रुपये से डेढ़ सौ रुपये प्रतिदिन दिहाड़ी मजदूरी में काम करते हैं और लाखों रुपए या हजारों रुपए जो भी आपने जोड़ रखे थे, अपनी संपत्ति बचा कर रखी थी कि भविष्य में वह आपके काम आएगी, वह संपत्ति तो आपकी लूट ली गई आपकी भारतीयता साबित करने में ही। क्या मौजूदा समय में मोदी सरकार या आने वाले समय में मोदी सरकार इन पैसों को वापस करेगी जो पैसे केस को लड़ने में, अपनी भारतीयता साबित करने में इन गरीब समुदाय के लोगों के खर्च हो रहे हैं? इन प्रदर्शनों का कोई परिणाम नहीं निकल रहा है। हम इसी संबंध में कह रहे हैं क्योंकि यानी NRC आसाम में तो पूरी हो चुकी है और वहां अपनी भारतीयता साबित करने के लिए लोगों को पैसे भी खर्च करने पड़ रहे हैं। खास तौर पर मुस्लिम समुदाय को ही पैसे खर्च करने पड़ेंगे, क्योंकि यदि आप गैर मुस्लिम समुदाय से हैं तो आपको अपने आप ही नागरिकता प्राप्त हो जाएगी भारत की। तो यहाँ प्रदर्शनों का मैं यह कहना चाह रहा हूँ, कोई सफल परिणाम नहीं निकल रहा है। भले ही मोदी सरकार झुकती हुई नजर आ रही है, लेकिन क्या हम आसाम के मुसलमानों को भूल जाएंगे, आसाम के अल्पसंख्यकों को भूल जाएंगे, आसाम के नागरिकों को इतनी आसानी से अपने आप से अलग कर देंगे? यह सवाल भी लगातार उठकर सामने आ रहा है। तो इस संबंध में आपकी राय बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप हमें यह जरूर बताएं कि क्या इन प्रदर्शनों का कोई सफल परिणाम निकल रहा है? क्या यह प्रदर्शन ऐसे ही चलते रहेंगे? इसके चलते चलते क्या आसाम में जो NRC की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, जिसमें करीब साढ़े तीन से चार लाख मुसलमान समुदाय के लोग हैं, तो क्या इन समुदाय के लोगों को कोई फायदा मिलने वाला है? क्या इनसे इनके दस्तावेज नहीं मांगे जाएंगे? क्योंकि मांगे तो जा रहे हैं, पैसे भी लगातार खर्च हो रहे हैं, उन्हें लगातार बाबुओं के पास हाजिर होना पड़ रहा है, वह भी मोटी मोटी रिश्वत खा रहे होंगे। तो आपकी राय बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्या शाहीन बाग के प्रदर्शनों का सफल परिणाम निकलेगा या नहीं? इस संबंध में राय देना बिल्कुल भी ना भूलें। कार्यक्रम को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, धन्यवाद।